करने वाली हूँ कई अर्से बाद मैं फिर से पर्पिल हॉल शेयर कर रहे हूं तो चल्ब वीडियो शुरू करते हैं जो पैसे प्रोडक्ट है वह सबसे फीडियोंकि आसे का अपको पर्फेले होती indicates चल्ब बाइयो पालिफेल लगाए मैं करते हैं like biotique की coconut brightening instant glow cream ये देखो एक तो ये बहुत जादा mushroomizing है और इसे apply करते ही ना आपकी like एक glow जो आती है ना मैं उसे बता ही नहीं सकती अब जरूर एक वर इसे try करना मेरी channel पर इसकी उपर review भी है मैं वो eye button पर डाल दोंगी अब जरूर देखना बहुत सही वारी cream है बहुत सही वारी इसके साथ मैंने जोल दी है ये थी byotique से और एक जो कि मेरी all time और क्यूंकि मैं beach पर जा रही हूँ तो मुझे लगा कि ये एक बहुत जादा needful product होगी वो है papaya tan removal brightening and revitalizing face scrub ये देखो ये मैं बहुत जादा यूज करती नाव मेरी third product है वो है ये भी एक बहुत फेवरेट product है वो है avogado hyaluronic acid and vitamin e hydrating night cream ये देखो ये भी for dry skin है क्यूंकि रात को जब इसी ते सोती हो तो बहुत जादा अगर आप भी रात रात में इसी में सोते हो तो शायद आपको dry massage हो सकते है तो आप ये cream ज़रूर यूज करना बहुत सही वली है तो ये थी मेरी third product नाव मेरी fourth जो product है वो है as goodness से argon face oil with gold ये देखो ये छोटू सा मैंने ली है क्यूंकि इसे मुझे use करनी थी पहली बार तो मैंने ले ली है ये कितनी क्यूर सा छोटो सा एक बॉटल में आई है ये देख सकते हो इसकी 5 ml है इसकी quantity और इसके साथ इस तरह की dropper भी आई है जिसके हिल से और मैंना ये ली है क्यूंकि मुझे vacation में तो आपको बहुत जादा कुछा प्ले नहीं पाओगे ना बड़ी बड़ी तो मैंने ये छोटे एक तो मैं इसे यूज करके देख भी सब्कियों कि ये कैसी है और इसके साथ साथ लाइक अभी थोड़ी थोड़ी करके आपको facial oil की तरफ जाना चाहिए क्यूंकि season change हो रही है तो ये थी मेरी next product now मैं क्यूंकि again क्यूंकि beach पर जा रही हूं तो ये मेरी बेटे के लिए सांस्क्रीन मामा आर्थ mineral based sunscreen for babies मामा आर्थ से है तो आप बरुस्ता कर सकते हो ये सेफ रही है अपके बच्ची की skin के ऊपर तो मैं तो हमेशा ये वाली sunscreen ही यूज़ करती हूं मेरी बेटे के लिए तो ये थी मेरी next product तो मैंने दो sheet mask ले ली है क्यूंकि मुझे लगता है कि कितनी भी tan removal कर लूँ गवाप पर tan जरूर होंगी और tan तो होगी ही होगी और skin को protect करने के लिए मुझे चाहिए थी और मुझे na good vibes की sheet mask यूज भी करनी थी क्यूंकि मैं पहले किया नहीं है तो ये है good vibes की insta glow sheet mask upton rinse से ये देखो और एक है natural glow sheet mask saffron good vibes की तो ये दोनों मैंने लिए है आपके सामने मैं apply करके दिखा दूंगी तो य नीट्रजी ना अल्टर शीयर इस पे 50 ड्राइट शन ब्लॉक और ये ना अल्टर लाइट क्लीन फील देती है water resistant है डार्मट डार्मट टेस्टेड है इसे मैं मेरी इसकी उपर मैं अलग से एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी क्यूंकि अगर आपकी भी combination type of skin है मेरी तरह तो I hope आपको एक बार इसे try करना चाहिए क्यूंकि इसे apply करते ही ना मेरी face पर जो glow आती है ना तो मुझे और कुछ daily basis पर मुझे और कुछ लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है बस उसके उपर में powder puff करके निकल जाती हूँ इतनी glow देती है ये तो मुझे ये बहुत पसंद ह तो मुझे तो ये लेनी थी और एक पहली बारी वो खतम हो चुकी थी तो ये थी मेरी next product और एक skincare product जो कि मुझे अलग से use करनी थी इसलिए मैंने ली है वो है joy brand की तरफ से joy vitamin c brightening refining skin toner जिसमें grape seed and tomato है ये है कुछ इस तरह की ये देखो इसकी review भी मैं अलग से डालने की कोशि तो मैंने ले ली पाकी सारे जो भी कुछ है वो सारा है makeup products लाइक पहली है NYB की BB cream with SPF 15 ये देखो उसमें भी shade 02 whipped cream ये देखो तो ये मैंने ली है ये NYB की तरफ से क्योंकि मुझे one brand makeup करनी थी makeup video तो मैंने NYB की बहुत सारी चीज़े ली है तो ये थी BB cream उसके साथ मैंने ली है एक face palette NYB की जो कुछ इस तरह की है cute सा packaging है ये देखो कितनी छोटू सा cute सा है ये देखो travel friendly भी है जिसमें contour, blush और like highlighter आपको मिल जाती है ये देखो तो बहुत सही वाली है cute सा packaging है छोटू वाला एक तो मेरी ये मदद भी हो जाएगी vacation पर और एक है ये है NYB की eyeshadow palette I love ये देखो shade midnight magic, shade midnight magic ये देखो जिसमें मेरी shade है fair beige 2 ये देखो और इसमें mirror मुझे बहुत साथ पसंद आई है ये देखो बहुत अच्छी वाली mirror आई है full full एक mirror आपको मिल जाती है जो ली है वो है sugar की stick foundation क्यूंकि अभी थोड़ी थोड़ी करके मैंने बहुत सारी videos में देखिया कि गुवा पर क्योंकि बहुत जादा धूप होती है तो बहुत जादा sweating भी होगी और मुझे वैसे ही बहुत जादा sweating होती है और मुझे ना stick वगेरा makeup foundation stick बहुत जादा पसंद है तो इसलिए मैंने ये ली है इसमें मेरी shade है 07 और ये sugar की like foundation foundation is of face foundation stick है जिसमें मेरी shade है 07 vanilla latte और ये कुछ इस तरह की है ये देखो ये इस तरह आपको इस तरह आपको foundation stick मिल जाती है और दूसरी तरह इसकी brush applicator मिल जाते है ये देखो जिसकी through up application कर सकते हो तो मुझे इसे मेरे पास sugar की foundation stick नहीं थी तो मुझे लेनी थी और क्यूंकि festive season ह है तो मैंने लिए तो ये थी मेरी आज की haul I hope आपको जरूर पसंद आएगी अगर पसंद आती है तो please like करना share करना और अगर नहीं आती हो ना मेरी चनल पर तो subscribe कर देना और जो bell बटन है तिंटिंग वाले उसे भी प्रेस करके all notification को on कर देना तो बस आज के लिए इतना ही मि पर तिल देन बाई तेक केर